आँखें लाल होना एक बहुत ही आम समस्या है। अधिकतर लोगों को जीवन में कभी ना कभी इस समस्या का सामना करना पड़ता है। आँखों में सूजन और जलन भी काफ़ी आम समस्या है। इसके कई सारे कारण हो सकते हैं जो मामूली से गंभीर बन सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आँखों के लाल होने के कुछ कारण, जैसे कि एलर्जी होना या फिर आँखों का थकान, वायु प्रदूषण, धूल मिट्टी से अगर आपको एलर्जी है तब भी आपके आँखें में लालपन हो सकता है या सूजन हो सकती है। इसके अलावा रसायनों का अधिक एक्सपोजर, लंबे समय तक कॉन्टेक्ट जो लेंस होते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस होते हैं, अगर आप उसका इस्तेमाल करते हैं तब भी आँखें लाल हो सकती है। इसके अलावा आँखों का संक्रमण, आँखों की कई सारी समस्या भी हो सकती है, जैसे मोतियाबिंद वगैरह, आपको कुछ भी तरह का आँखों में अगर बीमारी है तब भी ऐसा हो सकता है। इसके अलावा आँखों में अगर चोट लग जाए तभी आँख लाल हो सकते हैं, सूजन भी आ सकती है और जलन भी हो सकता है। तो ये सारे थे कुछ मुख्य कारण जिसकी वजह से आपके आँख जो है वो लाल हो जाते हैं, उसमें सूजन और जलन होने लगते हैं। अब बात करते हैं कुछ ऐसे उपायों के जिससे अगर आप अपना लेते हैं तो आपकी ये समस्या जो है वो दूर हो जाएगी, यानी कि आंखों का लाल होना, सूजन और जलन, ये सारी समस्या आपका हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं क्या है वो उपाय। तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना है, टॉवल को गर्म पानी में भिगो लें और फिर निचोड़ कर आंखों पर रखें। 10 से 15 मिनट तक आपको रखे रहना, पर आपको ये बात का ध्यान देना है कि पानी ज़्यादा गर्म ना हो, इससे खुजली और सूजन से भी आपको आराम मिलेगा। अगर गर्म पानी से ना हो पाए तो आप ठंडे पानी का इस्तेमाल करें, पर यह भी बात आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि पानी ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। लेकिन ये बात सोच के रखिएगा, ध्यान में रखिएगा कि पहले आपको गर्म पानी से ही करना है। अगर गर्म पानी से ना हो तभी आप ठंडे पानी का इस्तेमाल करें, पर जो भी हो पानी ज़्यादा ना ठंडा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गर्म होना चाहिए। इसके अलावा है कॉन्टैक्ट लेंस का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, और साथ ही साथ अगर आप कॉन्टैक्ट लेंस का इस्तेमाल करते भी हैं तो आपको इसकी नियमित रूप से सफाई करते रहनी चाहिए। प्रदूषण और सूरज की किरणें जो होती है वो बहुत ही हानिकारक होती है, तो आपको हमेशा इससे बच करके ही रहना चाहिए और ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो घर से बाहर ना निकले जब ज़्यादा धूप हो तो। और इसके अलावा अगर आप निकल भी रहे कोई ज़रूरी काम है तो आप जब भी निकले तो गॉगल्स पहन करके ही निकले और याद रखें, और साथ ही अपने चेहरे को भी ढक लें, क्योंकि चेहरे का भी ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके अलावा नेक्स्ट उपाय ये है कि आप खीरे को धो करके उसका पतला स्लाइस काट लें और उससे क्या कीजिए, 15 से 20 मिनट तक फ्रिज में रख दीजिए। फिर अपने आंखों पर उसे रख देना है फ्रिज से निकाल करके, जब तक वो पूरा ठंडा नहीं हो जाता। और उसके बाद क्या करना है, आपको अपने आंखों पर अच्छी तरह से रखे रहना थोड़ा देर के लिए। और ये उपाय को आपको कम से कम दिन में 5 बार करना है और 10-10 मिनट तक 5 बार, ध्यान रखिएगा इस बात का। इसके बाद आप क्या कीजिएगा कि जो ठंडा दूध होता है उससे क्या होता है कि आंखों का जलन है वो हमेशा के लिए चला जाता है, आंखों का जो जलन होता है आपको इससे छुटकारा मिल जाएगा। तो आप ठंडा दूध भी अपने आंखों पर लगा सकते हैं।
इसके अलावा ये है कि आंखों की खुजली के लिए शुद्ध गुलाब जल भी असरदार होता है। तो आपको जब भी आंखों में खुजली हो या रेडनेस आपके आंखों में हो, लालपन हो, तो आप उस समय क्या कीजिए, आप जो गुलाब जल होता है, शुद्ध गुलाब जल, उसे अपने आंखों पर लगा लीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। तो ये था कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिससे आप अपने आंखों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो वीडियो कैसे लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ऐसे informative videos के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे इस चैनल के साथ। धन्यवाद।